जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। सो फ्रेंड्स, रिपोर्ट के मुताबिक नए रशियन फाइटर एयरक्राफ्ट चेकमेट यदि भारत को मिलता है, अभी तो ये सौदे ऊपर इतना कोई जानकारी सामने नहीं आया है फिर भी, लेकिन यदि भारत को ये रहस्यमय next generation stealthy single engine fighter jet future में मिलता है तो इसमें कैसा इंजन शामिल रहेगा, क्या क्या मिसाइल बॉम्ब्स ले जा सकती है, इसके फीचर्स कैसे होगा, ये कितना स्पीड में जा पाएगा और कितना एडवांस्ड एयरक्राफ्ट होगा जो अमेरिकी एफ थर्टी फाइव को भी पछाड़ देगा। जी हाँ, और हमारे भारत यदि इसे खरीदता है तो क्यों खरीदेगा, चलिए डिटेल्स में जान लेते हैं। सो फ्रेंड्स, उपलब्ध जानकारी के अनुसार यह एडवांस्ड एयरक्राफ्ट में वेरियस बैंड में लो राडार सिग्नेचर वजन अनुपात के लिए एक high thrusted light weight engine और एक बड़ा हथियार पेलोड और उन्नत advanced air launched armaments missile शामिल रहेंगे। ध्यान रखें, मॉस्को नवीनतम लड़ाकू विमान जो रूस मास्क एम ए के S two thousand twenty one aerospace show के पहले दिन अनावरण करेगा, वह अमेरिका की पांचवी पीढ़ी के एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्ट को टक्कर दे पाएगा। जी हाँ, जो अभियापोर्ट एविएशन न्यूज एजेंसी के कार्य निदेशक ओलेग पेंटालियोव ने मंगलवार को कहा है। उनका कहना है कि मुझे विश्वास है कि एम ए के एस मार्क्स 2021 में लड़ाकू का प्रदर्शन एक वह प्रभाव पैदा करेगा जिसके लिए रशिया के तरफ से ये एरोस्पेस शो में ये एरोस्पेस शो में दुनिया के 65 देशों के 120 से अधिक प्रतिनिधि मंडलों को आमंत्रित किया है। उन्होंने कहा, विशेषज्ञों ने बताया कि अब तक ये न्यू एयरक्राफ्ट की प्रदर्शन विशेषताओं के बारे में कम जानकारी है, लेकिन कोई संदेह नहीं है कि रूस सफल एयरक्राफ्ट परफॉर्मेंस के अग्रानुक्रम को बहाल करने में सक्षम होगा, जो हैवी सुखोई 57 जो कि एक फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट है और एक new single engine light weight stealthy fighter को डेवलप कर रहा है, जो सामरिक कार्यों से निपटने के लिए डिजाइन किया गया है। लेकिन फ्रेंड्स, यहाँ पर बड़ी बात यह है कि ये एयरक्राफ्ट सुपरसोनिक स्पीड कैपेबिलिटीज जैसे ये बताया जा रहा है कि मैक 2 से अधिकतम होगी। कुछ तो ऐसे मानते हैं कि मैक 2 से दोगुनी हो सकता है, जैसे मैक 2 2450 से थोड़ा ज़्यादा होता है। अगर दो गुनी मैक 4 होगा मतलब यहाँ पर 4900 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये जा सकता, जो कि मैक 5 के आसपास होता है। सुपरसोनिक का लिमिटेड स्पीड यहाँ पर एक हज़ार चार सौ बयासी किलोमीटर प्रति घंटे से छह हज़ार एक सौ चौहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे होता है। इसके बाद जो स्पीड क्रिएट होगा वो हाइपरसोनिक कहलाएगा, जैसे छह हज़ार एक सौ चौहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे से बारह हज़ार तीन सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटे। इसके बाद हाई हाइपरसोनिक जो कि तीस हज़ार आठ सौ सत्तर किलोमीटर प्रति घंटे स्पीड तक, ठीक है। तो ये supersonic speed based next generation stealth aircraft होगा जो वर्तमान मौजूदा फाइटर एयरक्राफ्ट से दो गुनी रफ्तार में उड़ पाएगा, करीब 4800 से यहाँ पर 4900 किलोमीटर प्रति घंटे स्पीड में। जी हाँ, मतलब ये एक आम फाइटर एयरक्राफ्ट नहीं है, जैसे कि इसे रफ्तार और पावर प्रोवाइड करने के लिए यहाँ पर इसे, इसे मैन्युफैक्चर करने वाला यहाँ पर जैसे यहाँ पर रोस्टेक करता है, उसके तरफ से एक light weight high thrusted engine को व्यवहार किया जा रहा है। यह एक थ्रस्ट वेक्टर कंट्रोल इंजन होगा जो इस advanced air launched missile release करने और एडवांस्ड राडार इलेक्ट्रॉनिक्स को पावर प्रोवाइड करेगा।
जैसे कि यहाँ पर सबसे अधिक पेलोड के तौर पर यह बहुत ही सारे वेपन कैरी करके ले जा सकता है, करीब टोटल टेक ऑफ वेट अठारह टन के अंदर। साथ साथ इसमें सुपर मैन्यूवरेबिलिटी और बेहतर take off and landing capability शामिल हो रहा है, जो इसे दुनिया के सबसे तेज और एडवांस्ड वेपन पैकेज से lace single engine stealth fighter में से सबसे एडवांस्ड मिस्ट्री रहस्यमयी checkmate fighter jet कहलाएगा। जी हाँ, अंत में यदि भारत और ये checkmate fighter का बात किया जाए तो यह एक सिंगल इंजन स्टील्थी aircraft है और हमारे आमका एक डुअल इंजन स्टील्थी aircraft है और इसे हमारे एरिया और एचएल की तरफ से फुली प्रोडक्शन में लाने के लिए यहाँ पर 2033 और 34 डेट रखा गया है। यदि फ्रेंड्स यहाँ पर हाल ही के डेट और सिचुएशन में भारत का टकराव और नेबर्स के साथ बिगड़ती है तो ये सिंगल इंजन फाइटर को भारत चुन सकता है। मतलब यदि वार का सूचना मिलता है फ्यूचर को देखते हुए, क्योंकि हमारे पास उस टाइम ये 10-12 साल के अंदर कोई भी operational stealthy fifth generation aircraft नहीं होंगे जो एनिमी को कड़ी टक्कर दे सके। हालांकि हमारे पास फिफ्थ जनरेशन स्टील्थी टेक्नोलॉजी को काउंटर करने के लिए बहुत ही सारे ऑप्शंस है, लेकिन ये सिचुएशन में हमें एक fully advanced next generation stealthy fighter aircraft चाहिए, जैसे शत्रु के ऊपर हमारा प्रभाव बहुत ही हो, काफ़ी मात्रा में हो। तो इसे ये सिचुएशन को देखते हुए भारत ये ऑप्शन चुन सकता है, यदि हो तो बहुत ही कम मात्रा में। यहाँ पर नावल वेरिएंट के साथ साथ ये aircraft को इंपोर्ट किया जाएगा बहुत ही कम मात्रा में, क्योंकि उस टाइम 2034 आमका का ऑपरेशनल डेट आ रहा होगा। साथ साथ ये एक हाई स्पीड aircraft हो सकता है। जी हाँ, checkmate ये भी देखना पड़ेगा, ये डिसीजन हम तो नहीं ले सकते हैं। यहाँ पर हमारे गवर्नमेंट और आर्म फोर्सेस से यदि मिल के सोचेंगे तो इसके ऊपर कदम जरूर उठाया जाएगा या जा सकता है। इसके बारे में आप कमेंट कीजिए। सो फ्रेंड्स, ये था आज का लेटेस्ट अपडेट। आशा करता हूँ ये लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को जरूर अच्छा लगा। एक बड़ा थम्स अप दीजिए, एक बड़ा कमेंट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाइए और प्रेस कीजिए। आपका आशीष। जय हिंद, जय भारत।